प्राइमरी स्कूल का हम एक्सपेरिमेंट लेकर आए हैं आपने पहले पढ़ा होगा इरोजन ओफ लेंड बाई वाटर और इरोजन ओफ लेंड बाई वींड इरोजन का मतलब आप समझे इरोजन का मतलब क्या होता है कि बहुत ही जब बारिश आती है तो ये जो जमीन है वो धूल जाती है पूरा का पूरा जमीन का जो कुछ हिस्सा है वो बैह जाता है इसको erosion कहते है तो ये erosion जो है वो पानी से भी होता है और wind से भी होता है तो पानी से erosion कैसे होता है यह पहले के वीडियो में हमने आपको दिखाया हुआ है आज हम देखने जा रहे है विंड से यानि कि हवा से इरोजन जमीन का किस तरीके से होता है तो यह देखिए एक सिंपल सेटप हमने यहां रखा हुआ है कि यह जो नीचे की ट्रे है प्लेट है उसके अंदर हमने है और यहां हमने रखा है कुछ सॉल के साथ प्लांट्स थोड़ा बहुत यहां प्लांट्स उगए हुआ हुआ है और वो भी यहां रखा है तो यहां अम आपको बताने जा रहे है कि प्लांट्स यानि कि जंगल जब एकदम टिप टॉप है तो लेंड का इरोजन कम होता है और जब हम जंगल का नाश करते है जमीन इस तरीके सी हो जाती है तब इरोजन ज्यादा होता है तो यह देखिए यहां दो फैन है क्यूंकि हम विंड से एरोजन कैसे होता यह देखने जा रहे है तो इसके उपर हम जबबर जस्ट ऐर फ्लो चालू करने जा रहे यहां switch है, यह देखिये, मैं switch on कर रहा हूं, अभी यहां मैं click कर रहा हूं यह देखिये तो आपने देखा हुगा, कि यहां देखिये यह जमीन जो है, इसकी क्या יעलत हो रही है, यह दखिये और यहां जो है जमीन, जो बच्किन है यह देखिया और उसको आफ कर देंगे तो इस तरीके से यहां जो है उसका स्तर कम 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 होता जाएगा और जमिंग पुली दूल जाएगी तो दोस्तो यह था हमारा एक्सपरिमेंट इरोजन आफ लेंड बाइवेंड वी होप यह एंजोड दे वीडियो थैंक्स अलॉट पर वाचिंग दे वीडियो हमारा दिस्क्रिप्शन जो है उसके अंदर हमारी इक्सपरिमेंट रखी हुई है if you want to contact us थैंक्स अलॉट अगैन बहुत जल्दी मिल रहे है दूसरा एक्सपरिमेंट लेकर थैंक्यू